Dharmendra Pradhan आगरा में घर घर जाके संपर्क भी कर रहे हैं, लोगों से बात भी कर रहे हैं, उनसे बात करने की कोशिश करते हैं कि किस तरीके से सर घर घर जाके लोगों से आप संपर्क कर रहे हैं, किस तरीके से रिस्पांस मिल रहा है?
देखिए, कोई संदेह नहीं है, जब अगले 10 तारीख से उत्तर प्रदेश में पहला चरण की चुनाव शुरू होगा, उसी दिन से कमल खिलना शुरू हो जाएगा।
हम्म, हम्म, हम्म।
पश्चिम और ब्रज पुराने दिनों से भारतीय जनता पार्टी का गढ़ रहा है। कार्यकर्ता और समाज यहाँ लग चुका है। 2014, 17 और 19 उत्तर प्रदेश की आशीर्वाद से देश में और प्रदेश में मजबूत और असरदार शासन चल रही है।
अखिलेश यादव तो ये कह रहे हैं कि स्थिति इतनी खराब है कि बड़े नेताओं को घर घर जाना पड़ रहा है।
देखिए, वो अहंकारी है, सामंतवादी मनस्थिति का व्यक्ति है, इसलिए उनको लगता है कि मैं सोने की चामच मुंह पे लेके जन्मा हूं, ऐसे ही चलूंगा। प्रजातंत्र में जनता के पास जाना, नम्रता प्रकट करना, पिछले दिनों की कामों के हिसाब देना और आने वाले दिनों की आकांक्षाओं को समझना ही है प्रजातंत्र। और अखिलेश जी को लगता है कि ये उनकी जागीर है, लोग उनकी चेहरे पे वोट दे देगा, वो उनको मुबारक है। हम तो घर घर जाएंगे, प्रधानमंत्री जी से लेके सामान्य कार्यकर्ता तक हम सभी लोग प्रजातंत्र में शत प्रतिशत मतदान हो, सभी लोग हमको मत दे ही नहीं देंगे, हम भी जानते हैं, लेकिन प्रजातंत्र में सभी लोग मतदान दे, अपना साब्यस्त करे, जाहिर करे, जिनको चुनना है चुने, यूपी की जनता हमें चुनेगी।
कह रहे हैं कि पश्चिम उत्तर प्रदेश में स्थिति ये है कि अमित शाह जी को कहना पड़ रहा है जयंत चौधरी को कि, कि आप 2024 के लिए आ जाएं। अखिलेश यादव ने दो दिन पहले प्रेस
ऐसा नहीं, अखिलेश जी को क्यों पेट में पीड़ा होती है? मूल विषय है तो यहाँ के सर्व समाज बीजेपी के साथ है और किसी ने गलत दोस्ती चुना तो उनको जाने, हमें क्या कहना है, हम तो सर्व समाज को लेकर चलने वाले लोग हैं।
पश्चिम उत्तर प्रदेश में क्या स्थिति है? बताया जा रहा है कि जाट, मुस्लिम, अलग अलग वर्गों की बात की जा रही है और भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेताओं का एकदम कॉर्पोरेट बॉम्बिंग टाइप से हो गया है, सब लोग एक एक जगह जा रहे हैं।
देखिए, 2019 को किसी ने नहीं भूलनी चाहिए, यही उत्तर प्रदेश की जनता था, उन्हीं की मतदान था। 17 को कोई नहीं भूलना चाहिए था, 14 को भी कोई ना भूले। जब से भारत की राष्ट्रीय राजनीति में नरेंद्र मोदी आ चुके हैं, विशेष करके समाज की वंचित तबकों की, गरीबों की, दलितों की, पिछड़ों की मन में एक नई आशा आई है, हमारी कोई घर की बेटा दिल्ली की दायित्व में है। इसलिए देश में एक अद्भुतपूर्व जागरण हुई है, लोग भरोसा करते हैं, उसी भरोसा फिर मतदान में बदल जाएगी।
पिछड़ों की अगर आप जो बात कर रहे हैं तो आपको लगता है कि जो सरकार की योजनाएं हैं, चाहे वो गैस की याद हो, गैस की योजना हो, आप भी चूंकि मंत्रालय में रहे थे, ये सब ऐसी योजनाएं हैं जो आपके लिए आने वाले दिनों में कुछ लाभदायक हो सकती है?
देखिए, आज़ादी के ये देखो वोट की विषय नहीं है, लेकिन एक बात है, जब चुनाव आई तो कह ही देते हैं। देखो, आज़ादी को पचहत्तर साल हो गया, अंग्रेजों से लड़के हम लोग आज़ादी मिला हम लोगों को पचहत्तर साल हो गया। आज प्रधानमंत्री जी और करोड़ों की संख्या में गरीबों को घर बना के दे रहे हैं, नल में जल पहुंचा रहे हैं, बिजली पहुंचा रहे हैं, शौचालय पहुंचा रहे हैं, गैस सिलेंडर दे रहे हैं, ये कोरोना की महामारी के समय में राशन दे रहे हैं, तेल दे रहे हैं, नून दे रहे हैं, दाल दे रहे हैं, बैंक खाता में माताओं की पास सीधा पैसा पहुंचा रहे हैं, श्रमिकों की बैंक खाते में पैसा पहुंचा रहे हैं, किसानों की बैंक खाते में किसान सम्मान निधि दे रहे हैं। आखिर जो पिछले दिनों में जिनके पास जिम्मेवारी था ये सब करते, पिछड़ों की विकास करते, गरीबों की विकास करते, दलित आदिवासी की विकास करते, तो हमें कहाँ सौभाग्य मिलता है? ये मोदी जी को सौभाग्य मिला है सेवा करने के लिए, इसीलिए मोदी जी को लोग पसंद करते हैं, भरोसा भी करते हैं।
बार बार अखिलेश मुसलमानों की बात करते हैं, अल्पसंख्यकों की बात करते हैं, कहते हैं कि, कि जो राजनीति है उसमें भारतीय जनता पार्टी की तरफ वो नहीं है।
उन्होंने एक विशेष वर्ग के मन में भय पैदा करके उनके लिए कुछ ना करते हुए, घर क्या माइनॉरिटी भाई बहनों को नहीं मिला है? क्या उनको घर, उनके घर में बिजली पहुंचाने में योगी जी ने कोई कुंठा किया है? राशन देने में हम कोई भेदभाव कर रहे हैं? उनकी वो जमाना था, इस एक बिरादरी की लोगों का नौकरी होता था, थाने उन्हीं से भरे जाते थे, तहसील उन्हीं से भरे जाते थे, लेखपाल उन्हीं के लोग होते थे, जमीन उन्हीं के लोग हड़पते थे, पार्क उन्हीं के लोग कब्जाए करते थे। ये उन्हीं की संस्कृति है। वो चंद लोगों की शासन चलाते हैं, हम आम लोगों की शासन चलाते हैं, सबके लिए चलाते हैं।
आपको क्या लगता है ऐसी क्या वजह है कि बार बार पाकिस्तान को वो ले आते हैं चुनावी मुद्दे के लिए उत्तर प्रदेश में?
इसलिए मैंने कहा ना, मैं तो आप ही कह रहे हो, वो डर पैदा कराना चाहते हैं, काम तो किए नहीं, लोगों को ठगे हैं। उनकी सबसे उस समाज के जो बड़े नेता वो जेल में क्यों है? कोई आजादी की लड़ाई लड़के जेल में है क्या? गरीबों की जमीन हड़पे थे, न्यायालय ने उनके ऊपर खिलाफ दे दिया, आदेश दे दिया उनके खिलाफ। जो लोग आज उनकी बड़े बड़े चेहरे जेल के अंदर क्यों हैं? कोई आजादी की लड़ाई तो नहीं लड़े, गरीबों की संपत्ति हड़पे थे इसलिए जेल में है। इसलिए वो सब बेबुनियादी बात कोई देश के नाम लेके चुनाव लड़ना चाहते हैं, काम तो किए नहीं, गरीबों की पेट की चिंता, रोजी रोटी की चिंता तो किए नहीं, वो भुगतेंगे।
कांग्रेस को किस तरीके से देख रहे हैं इस चुनाव में आप?
अरे छोड़िए, उनको मुबारक।
अच्छा, एक बात, जो चुनावी प्रोटोकॉल है, इन सब के बीच प्रधानमंत्री की एंट्री कब से हो पाएगी, क्योंकि बड़ी रैलियां तो हो पानी पानी।
देखिए, प्रधानमंत्री जी 31 तारीख को यानी कल से डिजिटल चौपाल लगाना शुरू करेंगे। कल फर्स्ट फेज की 20 विधानसभाओं के अंदर माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी की सभा होगी। लाखों की संख्या में लोग जुड़ेंगे। बड़ा उत्साह है, हमारी पार्टी की कार्यकर्ता उसमें लग चुके हैं। समाज में बड़ा आनंद के माहौल है।
एक आखिरी सवाल जो टिकटों को लेकर है, अंतिम जो कुछ बची हुई है, कब तक उसका अनाउंसमेंट हो जाएगा?
नहीं नहीं, धीरे धीरे हो जाएगा, पूरा हो जाएगा।
तो ये थे धर्मेंद्र प्रधान, जिनका साफ कहना था कि विपक्ष जो है मुद्दों की बात नहीं कर रहा है, हम विकास की बात कर रहे हैं, उस पर लड़ाई हो रही है। कैमरामैन गजेंद्र के साथ कुमार कुंदन।